स्वागत है दोस्तों आपका अपने YouTube channel Civil Onspot में। तो आज हम लोग देखने वाले हैं जो हमारे Highway Engineering की सीरीज चल रही है उसका पार्ट फोर देखने वाले हैं, जो लेक्चर फोर रहेगा हमारा। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं previous year questions को। तो अभी तक हमने इसके तीन लेक्चर्स जो हैं लिए हुए हैं Highway Engineering के, उसमें हम लोगों ने introduction को कवर करा। तो आज हम उसके जो एम सी क्यूज़ जो आपके previous year exams में आए हुए हैं उनको डिस्कस करेंगे, जिससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा किस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आए हुए हैं और जिस टाइप के जो क्वेश्चंस आए हुए हैं क्या आपको वो क्वेश्चन बन रहे हैं, क्योंकि अभी तक हमने जो टॉपिक पढ़ा पूरा introduction कंप्लीट कर लिया है, तो वो क्वेश्चन क्या आपके बन रहे हैं, आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल है जो मैं कंटेंट आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो इसके बेसिस पे जो क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेके आया हूँ, तो आप देख सकते हैं कि ये क्वेश्चंस मैंने आपको करवाए हुए हैं कि नहीं करवाए हैं। और अगर आपके पास और भी कोई बुक्स वगैरह हैं तो आप उनमें भी क्वेश्चन को रिफ़र कर सकते हैं कि आपके क्वेश्चन बन रहे हैं कि नहीं बन रहे हैं इस टॉपिक को लेके जो मैंने जितना पढ़ाया हुआ आपको, अगर आपने उन पूरे टॉपिक्स को अच्छे से कवर करा हुआ है मेरे साथ, उनको प्रॉपर जो मैंने चीज़ें बताई हुई हैं तो उनको आपने देखा हुआ है, तो आपके क्वेश्चन सारे के सारे क्वेश्चंस बनेंगे। तो गाइस आज की वीडियो में कुछ नॉइसेस वगैरह भी आपको देखने को मिल सकती हैं, क्योंकि साथ में यहाँ पे कंस्ट्रक्शन का वर्क चल रहा है। तो अगर ऐसा कुछ देखने को मिलता है आपको वीडियो में तो उसको थोड़ा इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि पीछे बैकग्राउंड में कुछ नॉइसेस आपको देखने को सुनने को मिल सकती हैं। तो गाइस करते हैं आज की वीडियो को स्टार्ट। तो वीडियो शुरू करने से पहले जैसे कि हमने आपको बताया, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और Bell Icon को भी प्रेस कर दें, ताकि जब भी हमारी न्यू वीडियोस आएँ तो आपको Notification मिलती रहे। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए जो सीरीज़ चल रही है Highway Engineering की, ताकि वो भी इसका फ़ायदा ले सकें। तो आज के फर्स्ट क्वेश्चन से करते हैं start. The Nagpur road plan formula were prepared assuming. तो जो नागपुर रोड प्लान था हमारा first twenty year road plan था नागपुर का। तो इसका नाम मैंने ऑलरेडी आपको डिस्कस करा हुआ था हम लोगों ने कि नागपुर क्यों रखा गया था, क्योंकि चीफ इंजीनियर्स की मीटिंग नागपुर में हुई थी, इसलिए इसका नाम क्या था, नागपुर था। तो इसमें कौन से फार्मूला के बेसिस पे कौन सा Road Pattern इसमें फॉलो करा गया था, तो आपके सामने यहाँ पे फोर ऑप्शंस हैं, तो आप मेरे साथ साथ भी आंसर कर सकते हैं। यहाँ पे आप कमेंट्स में आंसर कीजिए इसका, तो उसके बाद में हम डिस्कस तो करेंगे ही। यहाँ पे अगर आप कमेंट्स में आंसर करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि जो चीज़ें पढ़ी हुई हैं आपने, क्या वो चीज़ें आपसे हो पा रही हैं कि नहीं हो पा रही हैं। तो आपको ट्राई ज़रूर करना चाहिए, सभी बच्चे ट्राई करें इन क्वेश्चंस को। बाकी अगर आपका क्वेश्चन गलत निकलता है कोई बात नहीं, हम आपके साथ प्रॉपर इसको डिस्कस करेंगे। तो अगर इसकी क्वेश्चन की बात करें हम लोग, तो यहाँ पे पूछा जा रहा है नागपुर रोड प्लान का फॉर्मूला जो था किसको लेके प्रिपेयर करा गया था, कौन से पैटर्न को लेके। तो अगर नागपुर रोड प्लान की बात करें तो स्टार एंड ग्रिड पैटर्न के बेस पे था, तो ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं इसके सेकंड, जो सेकंड ऑप्शन है स्टार एंड सर्कुलर पैटर्न की। तो अगर मैं बात करूँ स्टार एंड सर्कुलर पैटर्न की, तो अगर आपको याद होगा तो जो इसकी पहले वाली वीडियो थी लेक्चर थ्री था, तो उसमें मैंने आपके साथ डिस्कस करा था कि स्टार एंड सर्कुलर पैटर्न कहाँ पे यूज़ किया गया है। ये यूज़ किया गया हमारा न्यू दिल्ली में। न्यू दिल्ली में कनॉट प्लेसेस पे स्पेसिफिक यूज़ करा गया स्टार एंड सर्कुलर पैटर्न आपको देखने को मिलता है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ रेक्टेंगुलर एंड ब्लॉक पैटर्न की, तो रेक्टेंगुलर एंड ब्लॉक पैटर्न आपको देखने को मिलता है चंडीगढ़ में।
और इंडिया में अगर हम लोग बात करें तो कौन सा पैटर्न फॉलो किया जाता है, तो मिनिमम ट्रेवल पैटर्न को इंडिया में फॉलो किया जाता है। तो ये भी क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। तो इस तरीके से आपने देखा कि ये चारों जो हैं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इनके अलग अलग क्वेश्चन भी बन सकते हैं, तो इनको भी आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो आज का जो सेकंड क्वेश्चन है वो देखते हैं, stages of engineering surveys for highway locations in the following order. तो अगर आपने लास्ट वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि यो हम लोगों ने डिफरेंट डिफरेंट सर्वे कंडक्ट करते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अगर आपकी कोई हाईवे की लोकेशन है, ठीक है, आपको कोई हाईवे बनाना है तो आप किस तरीके से हाईवे में सर्वे कंडक्ट करते हैं। तो वो जो सर्वे का ऑर्डर मैंने आपको बताया था कल, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। PLAYLIST में ये इसकी वो चैनल की मैं एक प्ले, इसी चैनल पे PLAYLIST बना रहा हूँ, तो PLAYLIST का लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वहाँ से जाके जो प्रीवियस हमारे थ्री लेक्चर्स हुए हैं तो आप देख सकते हैं। तो उसके बाद भी आ, अगर आप फर्स्ट टाइम ये वीडियो देख रहे हैं तो पहले उन तीन लेक्चर्स को आप देख लीजिए, उसके बाद क्वेश्चन अटैम्प्ट कीजिए, ताकि आपको एक आइडिया मिल जाए कि जो जो टॉपिक आपने पढ़े हों उन्हीं में से क्वेश्चन वगैरह किस तरीके से हर एक चीज़ आपके साथ डिस्कस की गई है। तो अगर बात कर लें यहाँ पे तो कौन सा अभी आपके आपने ऑप्शंस पढ़ लिए होंगे, तो अगर मैं बात करूँ तो कौन सा जो सर्वे हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगर मैं बात करूँ ऑर्डर, तो सबसे पहले बात करें तो हम लोग क्या करते थे, मैप स्टडी करते थे। मैप स्टडी में हम लोग क्या करते थे, जनरल जो जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स थी उसको देखते थे। तो वहाँ पे अगर हम बात करूँ तो पॉसिबल अलाइनमेंट कौन कौन से हो सकते हैं। मान लो अगर आपको सिटी ए से सिटी बी में जाना है तो उसके जाने के वहाँ से कितने अलाइनमेंट हो सकते हैं, कितने बेस हो सकते हैं वहाँ तक जाने के। उसके बाद हम लोग करते थे रिकॉनिसेंस सर्वे। तो उसमें हम लोग क्या करते थे, अगर मैं बात करूँ आपके साथ, तो जनरली इसमें हम लोग क्या करते थे, ऑब्जर्वेशन करते थे, साइट विजिट करते थे, साइड में जाके ऑब्जर्व करते थे। तो वहाँ पे जाके क्या ऑब्जर्व करेंगे कि साइल की टाइप कैसी है, कौन सी मिट्टी है यहाँ पे। उसके बाद में अवेलेबिलिटी ऑफ मटेरियल्स को देखेंगे, उसके बाद ऑब्स्ट्रक्शंस देखेंगे, जो चीज़ें मैप में आपको मैप में आपको नहीं दी गई हुई, सॉरी, जो चीज़ें आपको मैप में, अगर आपके पास मैप होगा तो मैप स्टडी में हम लोगों ने जो चीज़ें आपको स्किप कर दी गई होंगी, मैप स्टडी में नहीं होंगी, जैसे कोई पॉन्ड हो गया, लेक हो गया, अगर मैं बात करूँ कोई स्कूल वहाँ पे कंस्ट्रक्ट करा गया, कोई बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करी गई है जिसको आप हटा नहीं सकते उस अलाइनमेंट से, तो उस अलाइनमेंट को आप फिर छोड़ देंगे। तो इसके मान लो अगर आपने तीन या चार अलाइनमेंट सेलेक्ट करें, ठीक है, मैप स्टडी में, तो एक या दो अलाइनमेंट के बीच में कोई स्कूल की बिल्डिंग आ गई, दूसरे अलाइनमेंट के बीच में मान लो कोई लेक आ गया, तो अगर आप उसको हटा नहीं सकते वहाँ पे, तो इसलिए उस अलाइनमेंट को हम लोग छोड़ देंगे और जो बचे हुए हमारे अलाइनमेंट है उनको देखेंगे। तो ये सब हम लोग किस में करते हैं, रिकॉनिसेंस सर्वे में करते हैं। और इसकी अगर मैं बात करूँ तो इसमें कोई डिटेल सर्वे हम लोग नहीं करते हैं, सिर्फ हम लोग क्या करते हैं, साइट विजिट करते हैं और वहाँ पे जाके ऑब्जर्व करते हैं। उसके बाद करते हैं हम लोग प्रीलिमिनरी सर्वे। प्रीलिमिनरी सर्वे की अगर मैं बात करूँ तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, क्या क्या डिस्कस करा था हमने कि इस सर्वे में हम लोग प्रॉपर जो है सर्वे को, सर्वे वर्क को कैरी आउट करते हैं, लेबलिंग करते हैं, रीडिंग्स लेंगे हम लोग, लीनियर मेजरमेंट, वर्टिकल मेजरमेंट्स लेंगे हम लोग, एंगुलर मेजरमेंट जो होता है हमारा प्रॉपर करेंगे वहाँ पे, साइल सर्वे करेंगे हम लोग, ड्रेनेज कंडीशंस को देखेंगे, टोपोग्राफी सर्वे करेंगे, मटेरियल सर्वे करेंगे। तो ये सब चीज़ें हम किस में करते हैं, प्रीलिमिनरी सर्वे में करते हैं।
उसके बाद आ जाता है final location and detail survey. तो final location and detail survey में हम लोग क्या करते हैं, जो रोड की सेंटर लाइन होती है उसको ट्रांसलेट करते हैं ग्राउंड पे लोकेशन में, और डिटेल सर्वे में हम लोग एस्टीमेट प्रिपेयर करते हैं कितनी कास्ट आएगी, उसके बाद में कितनी मटेरियल्स की क्वांटिटी चाहिए होगी। तो ये सब हम लोग किसमें डिस्कस करते हैं, डिटेल सर्वे में करते हैं। तो इसके अगर अकॉर्डिंग हम लोग देखें तो यहाँ पे ऑप्शन थर्ड यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट बात करते हैं, तो the following is the one of the main features of the Roman road. अगर हम Roman Roads की बात करें तो इनमें से कौन सा जो है नीचे आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, फोर ऑप्शन दिए गए हैं, मेन फीचर था Roman Roads का। तो आप ऑप्शन देख लीजिए यहाँ पे। तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे Roman Roads के मेन फीचर की बात करूँ तो यहाँ पे अगर इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग देखें तो ऑप्शन वन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा कि जो Roman Roads थे उनकी थिकनेस कितनी रहती थी, जीरो पॉइंट सेवेंटी फाइव से लेकर वन पॉइंट टू मीटर तक रहती थी। दूसरा ऑप्शन जो यहाँ पे दे रखा है थिकनेस थ्री फिफ्टी, थ्री फिफ्टी से लेके फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड ट्वेंटी लिखा है, यहाँ पे four hundred ten M M रहता है बेसिक अगर बात करें तो ये किसकी रहती है, आ, कमेंट्स में आप बताएंगे कि मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे कुछ बच्चे कमेंट्स जो करना चाहते हैं वो कमेंट्स कर सकते हैं। तो बेसिकली ये अगर मैं बात करूँ तो थिकनेस किसकी रहती है, अगर हम बात करें तो टेल्फो, टेलफोर्ड कंस्ट्रक्शन जो थी उसमें जो roads बनाए गए थे उसकी जो थिकनेस रहती थी, डेप्थ रहती थी, वो इतनी रहती थी थ्री फिफ्टी से लेके फोर हंड्रेड टेन एम एम तक रहती थी। अगर मैं बात करूँ टेस्टगेट कंस्ट्रक्शन की तो उसमें जो roads बनाए जाते थे उनकी जो हम लोग रखते थे डेप्थ रखते थे वो कितने रखते थे, थ्री हंड्रेड एम एम तक रखते थे। मैकडम कंस्ट्रक्शन की मैं अगर बात करूँ तो उसमें टू फिफ्टी एम एम तक हम लोग डेप्थ रखते थे। तीसरा पॉइंट की बात करें तो ये बोल रहा है bearing course considered of dressed moderate stones block set in a mud mortar. तो अगर मैं बात करूँ ये वेयरिंग कोर्स था यहाँ पे, या सरफेस कोर्स आपका होता है Roman Roads के केस में, तो इसमें अगर हम बात करें तो यो हम लोग स्टोन्स यूज़ करते थे वो कौन से लार्ज साइज स्टोन्स को यूज़ करते थे और लाइम कंक्रीट यूज़ की जाती थी। तो यहाँ पे ऑप्शन ये गलत हो गया यहाँ पे, तो सेकंड ऑप्शन भी यहाँ पे गलत हो गया क्योंकि ये जो इन्होंने थिकनेस लिखी हुई है ये किसकी है, टेलफोर्ड कंस्ट्रक्शन की है। तो, अ, फोर्थ ऑप्शन जो यहाँ पे है they, they were built after the hard strata is remove, तो ये भी गलत है क्योंकि मैंने आपको बताया था कि ये क्या करते थे, सॉफ्ट स्ट्रेटा को रिमूव करते थे और तब तक रिमूव, फिर हार्ड स्ट्रेटा के ऊपर कंस्ट्रक्शन की जाती थी। तो ये यहाँ पे गलत लिखा हुआ है इन्होंने, तो इसलिए ऑप्शन वन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, which of the following can be considered as a taking off point in road planning in India. तो टेकिंग ऑफ पॉइंट कौन सा था अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले जब Jayakar committee बनी थी तो Jayakar committee बनने के बाद में उन्होंने कुछ रिकमेंडेशंस दी थी। रिकमेंडेशन देने के बाद में हम लोगों ने लॉन्ग टर्म प्लानिंग स्टार्ट करी। तो लॉन्ग टर्म प्लानिंग में सबसे फर्स्ट यहाँ पे जो चीफ इंजीनियर्स की मीटिंग हुई थी, यहाँ पे जो मतलब अगर हम बात करें तो टेकिंग ऑफ पॉइंट कौन सा माना जाता है तो नागपुर माना जाता है। इसमें यही फर्स्ट ट्वेंटी ईयर road plan था हमारा, तो ऑप्शन फोर्थ यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट बात करते हैं which of the following is the correct sequence in regard to road construction development. तो रोड कंस्ट्रक्शन डेवलपमेंट की अगर हम सीक्वेंस की बात करें तो कौन सा रहेगा यहाँ पे, ये ऑलरेडी मैंने डिस्कस करा था जब हम लोगों ने टॉपिक डिस्कस करा था आपके साथ। तो अगर बात करें तो सबसे पहले आ जाते थे Roman Roads हमारे, उसके बाद में ट्रेसेगेट कंस्ट्रक्शन, उसके बाद मेटकॉफ कंस्ट्रक्शन, उसके बाद हम बात करें तो टेलफोर्ड कंस्ट्रक्शन, और फिर उसके बाद अगर हम बात करें तो मैकडम कंस्ट्रक्शन, और नाउ डेज बात करें तो सी वी आर मेथड। तो इसके अगर करेक्ट अगर सीक्वेंस की बात करें तो ऑप्शन थर्ड यहाँ पे ट्रेसेगेट कंस्ट्रक्शन, उसके बाद मेटकॉफ कंस्ट्रक्शन, टेलफोर्ड कंस्ट्रक्शन और मैकडम कंस्ट्रक्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। According to the recommendations of famous Nagpur highway plan, all national highways and dash should be provided with the durable hard pavement. तो यहाँ पे कौन से जो दूसरे roads थे जिनको हम लोग, जिनके लिए हम लोग क्या करते थे, जो hard durable hard pavement provide करते थे, तो जो हमारे नेशनल हाईवेज और स्टेट हाईवेज थे उनके लिए हम लोग प्रोवाइड करते थे। तो स्टेट हाईवेज यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। The roads connecting major parts of country and capitals of states are classified as. कौन से रोड होते हैं जो क्या करते हैं major part of the countries या कैपिटल या स्टेट्स को क्या करते हैं, कनेक्ट करते हैं। तो कौन से रोड थे, लास्ट वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस करा था, तो वो कौन से थे, नेशनल हाईवेज थे। अगर मैं बात करूँ स्टेट हाईवे थी तो ये क्या करते हैं, हमारी जो स्टेट कैपिटल को डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर के साथ कनेक्ट करते हैं। मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड की अगर हम बात करें तो ये क्या करते हैं, जो हमारी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स होते हैं उसको इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट प्लेसेस के साथ कनेक्ट करते हैं। उसके बाद में अगर बात करें हम लोग जो हमारे माइनर डिस्ट्रिक्ट roads होते हैं या अदर डिस्ट्रिक्ट roads वगैरह होते हैं, तो ये क्या करते हैं मार्केट, मतलब ये रूरल मार्केट प्लेसेस को रूरल, रूरल एरियाज़ के साथ में क्या करते हैं, कनेक्ट करते हैं। तो ये आप ध्यान में रखेंगे रूरल roads के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In which one of the following road survey soil profile sampling is done up to a depth of 1 meter to 3 meter below the existing ground level. तो अभी अभी ये मैंने क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करा था जब भी मैंने आपको सर्वेस के बारे में बताया था। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है आपको कि सॉइल सर्वे जो कंडक्ट किया जाता है, सॉइल प्रोफाइल सैम्पलिंग या सॉइल सर्वे, तो वो किस में कंडक्ट किया जाता है। तो आई आई डोंट थिंक कि ये क्वेश्चन आपको मुझे बताने की ज़रूरत है, मुझे आपको बताने की ज़रूरत है। तो ये सभी आप मुझे बताइए कमेंट्स में। तो यहाँ पे ऑप्शन वन करेक्ट हो जाएगा, प्रीलिमिनरी सर्वे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In which of the following year Jayakar committee was formed. तो ये Jayakar committee थी कौन से ईयर में फॉर्म्ड हुई थी? तो Jayakar committee के बारे में आपको पता है कि रोड डेवलपमेंट के लिए इसको बनाया गया था इंडिया में। तो अगर Jayakar committee की बात करें तो एम आर Jayakar इसके चेयरमैन थे। तो उसके बाद अगर बात की जाए Jayakar committee फॉर्म्ड कब हुई थी, तो 1927 में Jayakar committee फॉर्म्ड हुई थी और 1928 में इसने क्या दी थी, अपनी रिकमेंडेशंस दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In which, uh, in which one of the following year the government of India brought into effect motor vehicle act. तो मोटर व्हीकल एक्ट जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लाया था कौन से ईयर्स में लाया था, अगर मैं बात करूं तो 1939 में मोटर व्हीकल एक्ट लाया गया, जो हमारे ट्रैफिक रूल्स एंड रेगुलेशंस को कंट्रोल करने के लिए अगर बात करूं, जैसे अभी आपको चलान वगैरह होते हैं तो इसी के थ्रू किए जाते हैं। तो 1939।
करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The Central Road Research Institute was proposed by the, ठीक है, ये सी आर आर आई था, इसकी अगर मैं बात करूँ शॉर्ट फॉर्म की तो ये आपको एग्जाम में अगर मैं बात करूँ तो कई बार इसकी शॉर्ट फॉर्म दी रहती है आपको और आपको फुल फॉर्म पूछी जाती है तो आपको पता होना चाहिए। सी डब्ल्यू आर आई की फुल फॉर्म क्या होती है, सेंट्रल रोड रिसर्च इंस्टीट्यूट। तो अगर मैं बात करूँ सेंट्रल रोड रिसर्च इंस्टीट्यूट, आप मुझे कमेंट्स में बताइए कब बना था ये। इसका हेडक्वार्टर मैं आपको बता देता हूँ, न्यू दिल्ली में है। तो अगर इसकी हम बात करें तो ये किसको किसने प्रपोज किया था, किसकी रिकमेंडेशन थी ये, तो ये Jayakar committee की रिकमेंडेशन थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Under the Nagpur road plan which of the following following are not relevant in planning the road development programme in a backward district. तो इनमें से आपको पूछा जा रहा है जो नीचे आपको ऑप्शन दिए गए हैं कौन सा ऑप्शन जो है वो रिलेवेंट नहीं है किसके साथ, नागपुर रोड प्लान के साथ। अगर according to Nagpur road plan अगर हमें क्या करनी है, डेवलपमेंट करनी है किसी डेवलपमेंट रोड डेवलपमेंट प्रोग्राम की किसी बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट में, तो यहाँ पे ये ऑप्शन दिए गए हैं आप देख सकते हैं, existing agriculture drainage network of drains canal. उसके बाद बात करें तो existing number of panchayat unions, existing length of mud track roads, number of villages with population of ten thousand and above. तो नीचे आपको ऑप्शन दिए गए हैं। ए की अगर बात करें तो ये बोल रहा है कि चारों के चारों ऑप्शन जो हैं वो रिलेवेंट नहीं है। उसके बाद first second and third, first second and fourth, second third and fourth. तो अगर मैं बात करूँ नागपुर रोड प्लान की तो उसको हमने प्रॉपर अच्छे तरीके से डिस्कस करा था। तो इनमें से कोई भी जो चीज़ थी वो रिलेवेंट नहीं थी किसके रिलेटेड, अगर हमें रोड डेवलपमेंट प्रोग्राम करना है बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट में। तो first second third and fourth जो है करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा क्योंकि ये कोई भी इनमें से रिलेवेंट नहीं था। अगर मैं बात करूँ नागपुर रोड प्लान की, तो जो हमारा first twenty year road plan था इसमें हमारी जो टारगेट डेंसिटी थी, जो पॉइंट्स इसमें इंपॉर्टेंट थे, आपको पता है sixteen kilometre per hundred kilometre square के लिए। उसके बाद अगर बात करूँ तो इसमें क्या था, जो रोड रोड नेटवर्क था उसको क्लासीफाइड किया गया था फाइव कैटेगरीज में, नेशनल हाईवे, स्टेट हाईवे, उसके बाद major district road, other district road और विलेजेस रोड में इनको करा गया था। तो ये बात आप ध्यान रखेंगे और इसमें स्टार एंड ग्रिड पैटर्न को हमने फॉलो करा था। नेक्स्ट बात करते हैं the colour of upper part of kilometre stone on road side in case of national highways. तो कल हमने बात करी थी माइलस्टोन की, जो माइलस्टोन किसके लिए होती है, आइडेंटिफिकेशन करने के लिए किसी भी रोड की। तो यहाँ पे आपको पूछा जा रहा है जो नेशनल हाईवे होते हैं तो उसमें जो टॉप कलर किया होता है, बॉटम मैंने आपको बताया था कि हर रोड में क्या होगा, वाइट ही होगा अगर मैं बात करूँ जनरली। तो अगर हम बात करें टॉप कलर की तो नेशनल हाईवे के केस में टॉप कलर क्या होगा, तो येलो रहता है, ये आपको ध्यान में रखना है। अगर बात करूँ मैं स्टेट हाईवे की तो ग्रीन रहता है। उसके बाद बात करें मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड की तो उसमें कौन सा रहता है, हमारा ब्लैक रहता है। और ये अदर डिस्ट्रिक्ट, हमारे अदर डिस्ट्रिक्ट रोड या रूरल roads आ जाते हैं तो उसमें रेड रहता है, तो ये आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in which one of the in which one of the following year I R C what into effect. तो I R C क्या होता है, सबसे पहले आप मुझे कमेंट्स में बताइए।
तो अगर मैं बताऊँ आईआरसी क्या होता है आपको यहाँ पे, तो Indian roads Congress IRC की फुल फॉर्म होती है। तो आईआरसी जो था ये किसकी रिकमेंडेशन थी? Jayakar committee की रिकमेंडेशन थी। तो ये कब फॉर्म हुई थी? 1934 में फॉर्म हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana was launch in the year. ठीक है, तो जो हमारी P M G S Y योजना है तो ये कौन से ईयर में लॉन्च की गई थी? तो ये 2000 में लॉन्च की गई थी। तो इसके अगर मैं बात करूँ क्यों की गई थी, तो इंक्रीज़ करने करने के लिए जो हमारी, ठीक है, कनेक्टिविटी थी विलेजेस की रोड के साथ, तो इसलिए इसको लॉन्च किया गया था। Bombay road plan is also called, ठीक है, मोस्ट मतलब अगर मैं बात करूँ तो ईजीएस्ट क्वेश्चन है ये आपके लिए कि बॉम्बे रोड प्लान का दूसरा नाम क्या था। अगर मैं बात करूँ तो इसको क्या बोला जाता था? Second twenty year road plan. First twenty year road plan कौन सा था? नागपुर रोड प्लान था। और third twenty year road plan कौन सा था? लखनऊ रोड प्लान था। तीन ही ट्वेंटी ईयर रोड प्लान से फोर्थ कोई आया ही नहीं। अगर हम बात करें नेक्स्ट, तो the road classification system which categorize in in the roads into three classes was adopted in India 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 in, यहाँ पे इंडियन लिख दिया गया है, इंडिया इन होगा। तो यहाँ पे हमें क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि ये रोड क्लासिफिकेशन सिस्टम है जिसमें हम लोगों ने क्या करा और रोड को कैटेगराइज करा किसमें, थ्री, थ्री क्लासेस में। अगर उनकी मैं बात करूँ तो कौन सी थ्री क्लासेस में कैटेगराइज करा था? अगर मैं बात करें तो third twenty year road plan में कैटेगराइज करा गया था, लखनऊ रोड प्लान में। तो अभी आप मुझे कमेंट्स में बताइए कि कौन सी कैटेगरीज में किया गया था। तो मैं वेट करता हूँ, उसके बाद में मैं आपको आंसर करूँगा। तो I hope अभी तक आपने आंसर कर दिया होगा, वीडियो को पॉज करके भी आप आंसर कर सकते हैं। तो अगर मैं बात करूं तो प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी में इसको करा गया था। प्राइमरी में बात करें तो हमने क्या रखा था, एक्सप्रेस वेज और नेशनल हाईवेज़ को रखा था। सेकेंडरी में बात करूं तो स्टेट हाईवेज़ और मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड आ जाएंगे हमारे। और टर्शरी में बात करूँ तो अदर डिस्ट्रिक्ट रोड और विलेज रोड इसमें आ जाएंगे। तो इस बात का आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which which of the following is not an urban road pattern. Urban road pattern इनमें से कौन सा नहीं है? तो ग्रिड आयरन, हेक्सागोनल, पेंटागोनल या स्टार। तो ये सभी पैटर्न में से कौन सा यो रोड पैटर्न है आपका यो नहीं है। तो अगर यहाँ पे बात करें तो पेंटागोनल नाम का हमने कोई पैटर्न देखा ही नहीं था, अगर आपको याद होगा तो हम लोगों ने फाइव पैटर्न्स देखे थे। कौन से कौन से पैटर्न्स देखे थे आप कमेंट में मुझे बताइए। और एक पैटर्न मैंने एक अलग से बताया था आपको, मिनिमम ट्रैवल पैटर्न जो इंडिया में यूज़ किया जाता है, तो वो पैटर्न भी आप मुझे कमेंट्स करिए। तीन तो यहाँ पे आपके सामने ही है, ग्रिड वाला हो गया, हेक्सागोनल हो गया, स्टार हो गया, दो बचे हुए हैं यहाँ पे, वो भी आप बता दीजिए मुझे कमेंट्स में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पेंटागोनल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following road pattern has been adopted in the city roads of Chandigarh. तो सबसे पहला क्वेश्चन मैंने डिस्कस करा था, तो कौन सा यहाँ पे आप कमेंट्स कीजिए मुझे। तो I hope अभी तक आपने कमेंट्स कर दिया होगा। तो अगर मैं चंडीगढ़ की बात करूँ तो चंडीगढ़ में कौन सा पैटर्न हमने फॉलो करा हुआ है, रेक्टेंगुलर एंड ब्लॉक पैटर्न। तो ऑप्शन थर्ड यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The length of national highway as per third twenty year road plan. तो अगर मैं बात करूँ third twenty year road plan या लखनऊ रोड प्लान के, इसके अकॉर्डिंग जो नेशनल हाईवे की लेंथ थी वो कितनी थी? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको रिसेंटली जो आपके एग्जाम्स हुए थे वहाँ पे भी Jkssb की अगर बात करूँ तो वहाँ पे भी देखने को मिला था। अगर मैं लेंथ की बात करूँ नेशनल हाईवे की तो इसकी कौन सी हो जाएगी, area of the country divide कर देंगे 50 से, तो क्या आ जाएगा, लेंथ ऑफ नेशनल हाईवे आ जाएगा। स्टेट हाईवे का पूछा जाता है तो क्या हो जाएगा, area of country divided by 25। Major district road का पूछा जाए तो area of country divided by 12.5 हो जाएगा। तो सिंपली आपको ध्यान ये देना है कि जो हमारे नेशनल हाईवे के लिए 50, स्टेट हाईवे के लिए अगर बात करें तो उसका आधा 25, और अगर मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड के लिए बात करें तो उसका भी आधा हो जाएगा, कितना, 12.5 हो जाएगा। तो ये आप ध्यान रखेंगे यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following organisation was set up in 1930। 1930 में कौन सी ऑर्गेनाइजेशन इनमें से सेटअप की गई थी? तो अगर बात करें हम लोग कौन सी ऑर्गेनाइजेशन इनमें से जो है सेट की गई थी 1930 में, तो सी आर ओ की गई थी, सेंट्रल रोड ऑर्गेनाइजेशन को कब किया गया था, 1930 में करा गया था। तो इसके अलावा जो और, और भी जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन हैं जिनकी डेट्स आपको याद रखनी है, जैसे मोटर व्हीकल एक्ट के बारे में मैंने ऑलरेडी आपको डिस्कस कर दिया था 1939। उसके बाद में अगर बात करूँ तो C W R I central road research institute की अगर मैं बात करूँ तो 1950 में करा गया था। उसके बाद में अगर हम बात करें तो, अ, एन एच ए आई जो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है, national highway authority of India 1988। उसके बाद में अगर बात करें तो आपका आ जाएगा national highway development programme N H D P की बात करें नाइनटीन जो नाइनटीन, नाइनटीन नाइनटी एट था आई थिंक। तो ये सारी डेट्स जो आपको ध्यान में रखनी है। तो which of the following types of road construction is based on scientific thinking. Scientific thinking के बेस के ऊपर कौन सा इनमें से जो रोड था वो जो हम लोगों ने कंस्ट्रक्शन करी गई थी roads में। तो साइंटिफिक थिंकिंग के बेस पे अगर मैं बात करूँ तो मैकडम कंस्ट्रक्शन जो की गई थी वो किसके बेसिस पे की गई थी, साइंटिफिक थिंकिंग करी गई थी। इसमें अगर हम बात करें तो इन्होंने क्रॉस स्लोप निकाली थी, तो वो प्रॉपर इन्होंने जो है एक मतलब साइंटिफिक था, ठीक है, उसको कैलकुलेट किया गया था। तो वन इन थर्टी सिक्स की जो क्रॉस स्लोप थी इसमें। नेक्स्ट देखते हैं, the target of first twenty year road plan is to provide total length dash पर हंड्रेड किलोमीटर स्क्वायर की अगर बात करें एरिया के लिए, तो first twenty year road plan में कितना टारगेट रखा गया था, कितनी डेंसिटी थी, तो 16 kilometre पर 100 स्क्वायर किलोमीटर। सेकंड की बात करें तो 32 किलोमीटर पर 100 स्क्वायर किलोमीटर आ जाएगा। और third twenty year road plan की बात करें तो 82 किलोमीटर पर 100 स्क्वायर किलोमीटर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the road development for modern highways construction was developed by. अगर मैं बात करूँ रोड डेवलपमेंट किसके लिए, मॉडर्न हाईवेज़ के लिए, यहाँ पे जो रोड डेवलपमेंट की जाती है मॉडर्न हाईवे कंस्ट्रक्शन की, तो किसने डेवलप करी थी अगर हम बात करें यहाँ पे, तो ये काफ़ी ट्रिकी क्वेश्चन रह सकता है आपके लिए। बहुत सारे बच्चे यहाँ पे मैकडम टिक करके आ जाएंगे सिर्फ कि मॉडर्न कंस्ट्रक्शन जो हाईवे कंस्ट्रक्शन थी, लेकिन यहाँ पे अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो टेलफोर्ड एंड मैकडम का आएगा, क्योंकि इन दोनों की अगर बात करें तो टेलफोर्ड ने बहुत सारी चीज़ें जो आपने अगर आपने मेरी वीडियो देखी होगी फर्स्ट वीडियो में ही हमने डिस्कस करा था टेलफोर्ड के बारे में, तो उसमें अगर आपने देखा होगा तो टेलफोर्ड ने भी जो चीज़ें ली गई थी तो उसी को इम्प्रूव करा था मैकडम ने। तो इन दोनों की जो कंस्ट्रक्शन थी वो क्या थी, मॉडर्न हाईवे कंस्ट्रक्शन के लिए थी। अगर हम बात करें तो डेवलप कर रहे थे ये जो हाईवे इन्होंने डेवलप करे थे, तो ऑप्शन फोर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं आज का। According to Nagpur road plan Indian roads has been classified into. तो किसने ये नागपुर रोड प्लान था इसने रोड को कितने कितनी कैटेगरीज में क्लासीफाइड करा था? अगर बात करें तो फाइव कैटेगरीज में क्लासीफाइड करा था। तो ये ऑलरेडी मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया है, national highway, state highway, major district road, other district road और विलेज रोड। तो ये पांच जो कैटेगरीज थी जिसमें डिवाइड करा गया था। तो ये थे आज के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन जो हमने डिस्कस करे, आपके previous year questions थे ये introduction को लेके जो आपके एग्जाम्स में डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में पूछे गए थे। तो अगर आपके पास कोई और बुक है तो आप उस टॉपिक में जो हमने टॉपिक्स पढ़ लिए हैं तो उन टॉपिक्स में से आप क्वेश्चंस लगा सकते हैं, तो डेफिनेटली आपके क्वेश्चंस बनेंगे, क्योंकि हमने जो टॉपिक पढ़े हुए हैं काफ़ी डिटेल में पढ़े हुए हैं, हर एक चीज़ मैंने आपके साथ डिस्कस करी हुई है। तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स वगैरह के साथ शेयर कीजिएगा, ताकि हमारे चैनल की ग्रोथ के लिए ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसके साथ जुड़ सकें। तो गाइस आज की वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू।